गोपालगंज के कटिया थाने के रंजीत कुमार शर्मा की बहन की शादी नवंबर में होने वाली थी और रंजीत कुमार शर्मा के घर की स्थिति इतनी नाजुक थी कि उसको समझ नहीं आ रहा था कि हम क्या करें। रंजीत कुमार शर्मा एक ऐसा प्लान बनाता है जिसके तहत अब शादी तो नहीं हो पाएगी, लेकिन वो जेल के सलाखों के पीछे कई महीनों और हो सकता है कि सालों तक सजा भुगते। रंजीत कुमार शर्मा की बहन की शादी नवंबर में थी, परिवार की हालत ठीक नहीं थी और उसके बाद उसने प्लान बनाया कि कटिया के कौशल विकास केंद्र में चोरी कर ली जाएगी। प्लान में उसने अपने दो और दोस्तों को शामिल किया। रंजीत कुमार शर्मा का साथ दे रहे थे रजत चौहान और वितुल चौहान और रंजीत ने प्लान बनाया कि कटिया में जो कौशल विकास केंद्र है उसमें जो 21 लैपटॉप रखा हुआ है उस 21 लैपटॉप को उड़ा लिया जाए और उड़ाने के बाद हम लोग उसको बेच देंगे और बेचकर जो पैसा आएगा हम उससे अपनी बहन की शादी कर लेंगे। बात 9 जुलाई की है। 9 जुलाई को रंजीत कुमार शर्मा अपने दो दोस्तों के साथ कटिया थाना में जो कौशल विकास केंद्र है उसमें एक तरीके से धावा बोल देता है, दरवाजा तोड़कर अंदर घुसता है, 21 लैपटॉप चुरा लेता है और उसके बाद आज की तारीख में जब हम आपको ये खबर बता रहे हैं तब वो तीनों पकड़े जा चुके हैं और अब बहन की शादी नवंबर में होगी कि नहीं ये तो नहीं मालूम, लेकिन रंजीत अपने दो दोस्तों के साथ कई महीनों तक जेल की हवा जरूर खाएगा। पूरी कहानी आपको बताएंगे, लेकिन उससे पहले नमस्कार स्वीकार करिएगा। मेरा नाम प्रशांत राय है। ये वीडियो कान्हा सेल्स के द्वारा प्रायोजित है। कान्हा सेल्स बिहार का एक ऐसा फर्नीचर का ब्रांड है जो बहुत ही कम पैसों में अच्छा फर्नीचर देता है। अगर आप इनसे पचास हजार का पैकेज लेते हैं तो पलंग, सोफा, ड्रेसिंग के साथ साथ ये लोग आपको बारह फर्नीचर और देते हैं। अगर आप इनसे अठहत्तर हजार का पैकेज लेते हैं तो पलंग, सोफा, ड्रेसिंग के साथ साथ फ्रिज, कूलर और वॉशिंग मशीन भी मिलता है। इनकी सबसे अच्छी बात यह है कि यूपी, बिहार और झारखंड के 100 किलोमीटर के रेडियस में ये लोग फ्री में डिलीवरी करते हैं और ये लोग ऐसा इसीलिए कर पाते हैं क्योंकि इनके पास अपना मैन्युफैक्चरिंग प्लांट है, जिसके चलते ये लोग कम दाम में भी अच्छा क्वालिटी का प्रोडक्ट आपको दे पाते हैं। स्क्रीन पर नंबर दिख रहा है, फोन करिए और अपने लिए फर्नीचर ऑर्डर कर लीजिए। अब लौटते हैं गोपालगंज के रंजीत कुमार शर्मा के उस कहानी पर, जिस कहानी में बहन की शादी के चलते रंजीत ने कौशल विकास केंद्र का 21 लैपटॉप चुरा तो लिया, लेकिन अब स्थिति ऐसी आ गई है कि शादी नहीं हो पाएगी बहन की, लेकिन रंजीत अपने साथियों के साथ कई महीनों तक जेल में जरूर रहेगा। ये तस्वीर देख लीजिए, गोपालगंज के एसपी स्वर्ण प्रभात की टीम है और ये तस्वीर देख लीजिए जहां पर रंजीत शर्मा, उसके दोस्त रजत चौहान और उसके दोस्त वितुल चौहान को पुलिस ने दबोच कर रखा हुआ है।
कहानी की शुरुआत होती है रंजीत शर्मा के मुश्किल से। रंजीत शर्मा इस मुश्किल के दौर से गुजर रहा था कि बहन की शादी कैसे होगी और उसके बाद वो अपने दो दोस्तों को इकट्ठा करता है। इकट्ठा करने के बाद ये प्लान बनता है कि कटिया थाना क्षेत्र के अंतर्गत जो कौशल विकास केंद्र आता है उसमें से चोरी करनी है। 21 लैपटॉप अंदर रखा हुआ था, ये बात रंजीत को पता थी और 9 जुलाई को रंजीत अपने दोस्तों के साथ कौशल विकास केंद्र जाता है, दरवाजा तोड़ता है और 21 लैपटॉप गायब कर देता है। उसके बाद तीन दोस्तों में लैपटॉप का बंटवारा होता है। रंजीत के हिस्से में 9 लैपटॉप आता है, जो रजत चौहान था उसके हिस्से में भी 9 लैपटॉप आता है और जो वितुल चौहान था उसके हिस्से में 3 लैपटॉप आता है। कुल मिलाकर 21 लैपटॉप का बंटवारा हो गया। अब रंजीत, रजत और वितुल मिलकर ग्राहक खोजने लगते हैं कि किसको लैपटॉप बेचा जाए। अब लैपटॉप का ग्राहक मिल नहीं रहा था, इधर ये लोग परेशान थे और 9 जुलाई के चोरी के बाद 12 जुलाई को कटिया थाना में इस बात का मामला भी दर्ज हो गया था कि कौशल विकास केंद्र से 21 लैपटॉप गायब हुआ है। पुलिस वाले पूछताछ करना चालू कर चुके थे, छापेमारू भी छापेमारी भी चालू हो चुकी थी और इस बात तक पुलिस वाले पहुंचने वाले थे कि चोरी करने वाले का जो जो सरगना है वो रंजीत है और साथ ही रजत और वितुल भी हैं। इधर खोज जारी थी कि कौन लैपटॉप खरीदेगा। 5 लैपटॉप उन्होंने तमकुही राज के एक आदमी को बेच भी दिया, लेकिन अन्य लैपटॉप बचा हुआ था और उधर पुलिस की छापेमारी जब बढ़ती गई, पूछताछ बढ़ती गई, कड़ाई उन्होंने करना शुरू कर दिया, तब इस बात का लिंक मिल गया कि रंजीत अपने दोस्तों के साथ कौशल विकास केंद्र को लूटने गया था और उसने ही 21 लैपटॉप लूटा होगा। पुलिस वाले छापा मारते हैं, रंजीत, रजत और वितुल की गिरफ्तारी होती है और जब पूछताछ होती है तब वो लोग सच सच बोल देते हैं। पुलिस के पास से पुलिस ने उन लोगों के पास से 21 लैपटॉप बरामद कर लिया है। जो 5 लैपटॉप बेचे गए थे जिस आदमी को तमकुही राज के, उसको भी गिरफ्तार किया गया है और उसके पास से 5 लैपटॉप मिल गया है। कुल मिलाकर कौशल विकास केंद्र से जितने लैपटॉप की चोरी हुई थी उतना लैपटॉप बरामद कर लिया गया है। और अब इधर रंजीत और उसके दोस्त कितने महीने और कितने साल जेल में रहेंगे ये तय नहीं है, क्योंकि सब कुछ तो साफ है। अब कोर्ट डिसीजन लेगा कि वो लोग कितने दिन जेल में बिताएंगे। बहन की शादी की तैयारी रंजीत को इतनी महंगी पड़ गई जो उसने कभी सोचा नहीं होगा। और वैसे भी अगर आप चोरी करके बहन का शादी करिएगा, गाड़ी खरीदिएगा, घर बनवाइएगा या कुछ भी करिएगा तो वो आपको रास तो नहीं आने वाला है। आज ना कल आपको पे बैक करना पड़ेगा और रंजीत ने महज एक महीने के भीतर ही पे बैक कर दिया। बाकी आपको क्या इससे सीख मिलती है और आपकी क्या प्रतिक्रिया है कमेंट बॉक्स में बताइएगा। हम फिर जल्दी किसी नई खबर के साथ मिलेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।